हेलो लवली चिल्ड्रन आज हम करने जा रहे हैं चेंज द नंबर और उसका करने जा रहे हैं हम पार्ट फोर मैंने इससे पहले इसके थ्री पार्ट्स जो हैं वो अपलोड कर दिए हैं। ये है पार्ट फोर जो पार्ट वन है वो सबसे इजी वाला था, फिर उससे थोड़ा टफ उससे थोड़ा टफ और ये उससे ज़्यादा। और एक पार्ट में और भी अपलोड करूँगी पार्ट फाइव और जिसमें कि सिंगुलर एंड Plural ही होंगे। और ये जो है, उसमें इजी वन थे, ये थोड़े से टफ टफ का मतलब ये है कि डिफरेंट है। ऐसा कुछ नहीं है। आप फोर फाइव टाइम्स जब इसको रीड करोगे तो हो जाएगा। और चेंज द नंबर्स तो मुझे लगता है कि क्लास वन से बच्चे को आ जाना चाहिए और मुश्किल नहीं है, याद करने की भी इतनी ज़रूरत नहीं है, बस इसको रीड कर लो फोर फाइव टाइम्स अच्छे से, है ना? पूरा कंसंट्रेशन से रीड कर लो, आपको कभी भूलेंगे ही नहीं। वैसे मैंने पिछली वाली वीडियोस में बताया कि चेंज द नंबर क्या होते हैं, वहाँ पे आप देख लेना, अगर नहीं देखा है तो मैं बता देती हूँ। और वो चेंज द नंबर जैसे हिंदी में होता है वचन बदलो, वैसे ही होता है चेंज द नंबर इंग्लिश में, ठीक है? सिंगुलर एक वचन, Plural बहुवचन होता है, ठीक है? तो एक से ज़्यादा में चेंज करना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, नंबर को चेंज करते हैं, सिंगुलर से Plural बनाते हैं। और उसमें स्पेलिंग्स जैसे पिछले वालों में था, कईयों के एस पीछे लगना है, कईयों के ई एस लगना है, किसी के आई ई एस लगना है, तो इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है कि बिल्कुल थोड़ा सा डिफरेंट हो रहा है, ठीक है? तो जैसे करते हैं, फर्स्ट जो है वो है मैन। मैन का मतलब होता है आदमी, ठीक है? एक आदमी, एक पुरुष को बोलते हैं मैन। और अगर ज्यादा आदमियों की बात करनी है तो वो होता है मैन, ठीक है? मैन, मैन, मैन का Plural होता है मैन, ठीक है? उसके बाद women, women W O M A N, women मतलब औरत, ठीक है? एक औरत वुमेन और ज्यादा औरतें W O M E N, ठीक है? जैसे मैन का मैन बन गया ना, ई एन लग गया, एम ई एन, वैसे यहाँ पर भी ई एन लग जाना, ठीक है? वुमेन, एक औरत ज्यादा औरतें, मतलब दो या दो से ज्यादा होगा तो ये लगेगा। पुलिस मैन, उसी तरह से पुलिस मैन मतलब एक पुलिस वाला है तो पुलिस मैन, ज्यादा पुलिस मैन है मतलब दो या दो से ज्यादा है, अगर दो है तो भी पुलिस मैन लगेगा, ठीक है? पुलिस मैन। और नेक्स्ट है पुलिस वुमेन, और अगर एक पुलिस वुमेन है मतलब एक औरत है पुलिस की, पुलिस वुमेन, तो Plural में हो जाएगा पुलिस वुमेन, ठीक है? Police women, W O M E N. Mouse, mouse का मतलब होता है चूहा, ठीक है? और एक चूहा बोलना हो तो माउस, रैट भी बोल देते हैं, है ना, माउस को। और ज्यादा अगर हैं चूहे तो माइस, ठीक है, दो या दो से ज्यादा हैं तो। और रैट्स, रैट्स में तो सिर्फ ऐसे ही लगता है पीछे। माउस, माउस का Plural क्या होता है? माइस। लाउस, लाउस का Plural होता है लाइस। लाउस क्या होता है? जूं होती है ना, सिर में पड़ जाती है जो, एक के लिए लाउस और ज्यादा के लिए दो या दो से ज्यादा के लिए लाइस, ठीक है।
अगला है गूज। गूज जो है, गूज होती है बतख, ठीक है? और गीज, गूज का Plural होता है गीज। देखो कितने डिफरेंट डिफरेंट है ना, एस और ई एस नहीं लग रहा पीछे यहाँ पे आई ई एस, डिफरेंट है बिल्कुल। गूज एक बत्तख के लिए गूज और ज्यादा के लिए geese, G double E S E, goose का Plural गीज, ठीक है। चाइल्ड है, चाइल्ड मतलब एक बच्चा और ज्यादा बच्चे हैं, दो या दो से ज्यादा हैं तो चिल्ड्रन, चाइल्ड का Plural चिल्ड्रन। कई ना लोग इसको चिल्ड्रंस लिखते हैं, चिल्ड्रंस कोई वर्ड नहीं होता, चिल्ड्रंस कभी मत लिखना आप लोग, ठीक है। चाइल्ड, चिल्ड्रन। अगला है डेजी। डेजी होता है फ्लावर, ठीक है, नाम नहीं है ये किसी का, फ्लावर होता है डेजी फ्लावर। एक फ्लावर है डेजी का तो डेजी, ज्यादा है तो डेजीज। देखो वाई था, वाई हट गया और आई ई एस लग गया, ठीक है। मैंने आई ई एस वाले आपको पिछले वाले वीडियोस में भी करवाया कि वाई जहां पर होता है वहां वाई हट जाता है और आई ई एस लग जाता है ज्यादातर। कंट्री, कंट्री मतलब एक जो कंट्री होती है, अम, क्या बोलते हैं उसको, देश, और कंट्रीज, ठीक है, C O U N T R I E S, ठीक है। ज्यादा कंट्रीज के बारे में बात करनी है, ज्यादा देशों के बारे में बोलना है, दो या दो से ज्यादा तो कंट्रीज, ठीक है। Penny, P E double N Y, penny, pennies, ठीक है। पी ई, पेनी क्या होता है? आ, ये एक आ, होता है एनिमल भी होता है पेनी, और जैसे कि बोलते हैं ना, आ, जैसे कि यूके वगैरह में दूसरी कंट्रीज में पेनी पैसे को भी मिलता है, उनकी उनकी जो करेंसी होती है, ठीक है। लेकिन यहाँ भी हम इंडिया में भी बोल देते हैं, I don't have even a single penny, I don't have even a single penny in my pocket, मेरी पॉकेट में एक सिंगल पेनी भी नहीं है, मतलब बिल्कुल पैसे नहीं है, ठीक है। Pennies, P A double N I E S, pennies. आगे father in law, father in law मतलब ससुर। फादर इन लॉ है तो हम इन लॉ को नहीं छेड़ेंगे यहाँ पे, ठीक है। फादर को हम चेंज करेंगे फादर्स में, father in law, fathers in law, ठीक है, fathers in law, father in law ससुर। Mother in law, mother in law को मदर्स इन लॉ, मदर क्या, मदर इन लॉ कौन होती है? सास, ठीक है, सास। तो अगर बोलना है कि the mothers in law of all the brides were there, कि सारी दुल्हनों की जो सासें थी वहां पर थी, तो mothers in law, in law वैसे का वैसे रहेगा और मदर का चेंज हो जाएगा मदर्स, ठीक है। आगे है मेड सर्वेंट। मेड सर्वेंट मतलब अगर कोई सर्वेंट आपकी है और वो लेडी है, ठीक है, स्त्री है कोई, तो उसको बोलेंगे मेड सर्वेंट, और उसकी जो Plural होगा वो होगा मेड सर्वेंट्स, ठीक है, सर्वेंट्स, सर्वेंट के आगे एस लग जाएगा। मैन सर्वेंट तो आपको पता ही है मैन का Plural क्या होता है, मैन, तो क्या हो जाएगा मैन सर्वेंट्स, ठीक है। एक मैन जो है वो सर्वेंट अगर है और ज्यादा है तो मैन सर्वेंट्स, ठीक है। Maid servant, maid, maid servants, man servant, man servants, ठीक है।
तो इस तरह से हो जाएगा। यहाँ पे मैन भी चेंज हो रहा है और ये भी चेंज हो रहा है, ठीक है? तो यहाँ पर मेड सर्वेंट्स ही रहेगा। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और मैं चाहती हूँ कि पहले वाले पार्ट्स भी आप देख लो ताकि आपको पूरी तरह से आइडिया हो जाए और नेक्स्ट पार्ट भी जो आने वाला है वो भी आप देख लेना और आपको फिर सिंगुलर एंड प्लूरल के बारे में पूरी नॉलेज हो जाएगी। ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट तक तो हो ही जाएगी। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन होगी तो कमेंट सेक्शन में लिख जान, लिख देना, मैं बता दूँगी आपको। और कोई भी हेजिटेट करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर चाहते हो कि किसी और चीज़ में मैं वीडियो बनाऊँ तो भी मुझे बता देना, ताकि आपकी नॉलेज जो है वो बढ़ती चली जाए और आप जो है इंटेलिजेंट बनते चले जाओ। तो चलिए आज का वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। जल्दी ही मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर ऑफ योरसेल्फ्स।